जब कभी भी बात सोशल जस्टिस की आती है तो कई सोशल रिफॉर्मर्स के चेहरे आखों के सामने आ जाते हैं लेकिन जैसे ही आप इंडिया में साउथ की और जाएंगे तो एक नाम सबसे पहले लिया जाएगा वो है ईवी रामस्वामी पेरियार का जिनको फादर ऑफ दे ड्रवेडियन मूव्मेंट माना जाता है पेरियार ने वहाँ सेल्फ रिस्पेक्ट मूव्मेंट और ड्रेविडार का जगम की शुरुवात तो की ही साथ ही कास्ट सिस्टम और वोमेंस ओप्रेशन पर भी काम किया आज उनकी 141 वी बर्थ एनिवर्सरी है और ट्विटर पर पेरियार चाय हुए है किसी ने उन्हें मैन अफ हुमानिटी कहा तो किसी ने हीरो अफ दे सोशल जस्टिस एक ने कहा कि वो क्रूसेडर अगेंस डिस्क्रिमनेशन है तो दूसरे ने उन्हें वारियर अफ सेल्फ रिस्टेक्ट का नाम दिया आज सोशल मीडिया की दुनिया में ना सिर्फ उन्हें याद किया जा रहा है बलकि उनके कहे कोट्स शेर भी किये जा रही है जो शायद आज के समय में भी बहुत रेलेवेंट हैं आज के वट्स ट्रेंडिंग पर हम भी परियार के कुछ यादगार कोट्स को देखेंगे जो लोग शेर कर रहे हैं नमबर एक सिर्फ एजुकेशन, सेल्फ रिस्पेक्ट और रैशनल कॉलिटीज जैसी वैलियूस ही मार्जनलाइज सेक्शन से जुड़े लोगों की जिंदगी इंप्रूव कर सकते ही नमबर टू, जो तुमें नहीं चाहिए उसे दूर करना और जो जरूरी है उसे अपनाना ही रिफॉर्म है समझदारी सोचने में और सोचने का बेसिस रैशनलिजम ही हो सकता है नमबर थ्री, ये कोई माइने नहीं रखता कि आपके पास धेर सारा पैसा या फिर टाइटल्स हैं अगर इस सब के बीच सेल्फ रिस्पेक्ट और साइन्टिफिक नॉलेज नहीं है नमबर फोर, मैं नहीं कहता कि आप मेरी कही हुई हर बात मानों क्यूंकि वो ही सही है आप उनहीं बातों को मानों जो आपकी रिश्णालिटी पर खरी उतरें 5. मेरी लडाई ब्रहमिन्स से नहीं है पर कास्ट और रिलिजन के नाम पर हुए सप्रेशन से है अगर ड्रैविडिन्स ने ब्रहमिन्स को सप्रेश किया होता तो मैं उनके लिए भी जरूर लड़ता